साथ्यों, नई सुविधाओं के लिए, नई व्यवस्ताओं के लिए, रिफॉर्म्स बहुत जरूरी हैं, हम पिछली सताब्दी के कानून लेकर के अगली सताब्दी का निर्मान नहीं कर सकते हैं, जो कानून पिछली सताब्दी में बहुत उप्योगी हुए, वो अगली सताब्दी के लिए बोज़ बन जाते हैं, और इसलिए रिफॉर्म्स लगातार प्रक्रिया होनी चाहिए, लोग अक्सर सवाल पुछते हैं कि पहले की तुलना में अब हो रहे रिफॉर्म्स जादा बहतर तरीके से काम क्यों करते हैं, पहले की तुलना में अब अलग क्या हो रहा है, कारण बहुत ही सीधा है, पहले रिफॉर्म्स टुकड़ों में होते थे, कुछ सेक्टरों कुछ विभागों को ध्यान में रखे होते थे अब एक संपुर्णता की सोचम से रिफॉर्म्स किये जा रहे हैं अब जैसे शेहरों के विकास के कोई हम ले ले शेहरों के विकास के लिए हमने चार स्थरों पर काम किया है बीते समय से चली आ रहे हैं समस्यों का समाधान हो जीवन जादा से जादा सुगम हो जादा से जादा निवेश हो और शेहरों की व्यवस्ताओं में आधुनिक टक्नलोजिक आउपियोग अधिक हो भाई और भेनों ये जो रिफॉर्म्स बीते कुछ समय के लिए कुछ समय से किये जा रहा है उनसे देश में नया आत्म विश्वाद आया है विशेश तोर पर देश की बेहनों बेटियों तक जिस प्रकार सरकारी लाप पहुँचा है माताओ बेहनों के इसी आशिरवात से मैं स्वाकई भाव विभोर हूँ जिस प्रकारी लाप पहुँचा है